पिछले क्लास में हम लोग Thermodynamics से स्टार्ट किए, एक नया chapter, थोड़ा सा दो मिनट उसके बारे में, फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं। Thermodynamics के बारे में बताया आपको, it is the branch of chemistry. Chemistry का कौन सा branch? Which deals the relation between chemical reaction and heat energy. यानी इस chapter में हम लोग chemical reaction और Heat energy के बीच के relation को पढ़ेंगे कि किसी पार्टिकुलर chemical reaction में एनर्जी एब्जॉर्ब होगा या फिर रिलीज होगा और कितना अमाउंट में एब्जॉर्ब या रिलीज होगा। इस जगह पर इसके बाद हम लोग पढ़े system, surrounding and universe. System कहा जाता है it is the part of universe which is under observation. जैसे अगर आप लैब में काम कर रहे हैं तो टेस्ट ट्यूब, बीकर, फ्लास्क, जहां कोई पार्टिकुलर chemical reaction करा रहे हो वो सिस्टम कहा जाएगा। उसके अलावा rest part of the universe is called surrounding, और इन दोनों के कॉम्बिनेशन से बना था यूनिवर्स। फिर सिस्टम के क्लासिफिकेशन पर आ गए हम लोग, types of system. On account of the exchange of energy and matter there are three types of system, open, closed and isolated. Open में एनर्जी और मैटर दोनों का एक्सचेंज होता है, क्लोज्ड में सिर्फ एनर्जी का एक्सचेंज होता है, और आइसोलेटेड में किसी का नहीं होता है, ना तो एनर्जी का और ना ही मैटर का। इसके एग्जाम्पल्स थे, कुछ क्वेश्चन सोल्व किए थे हम लोग। फिर आ गए Internal Energy पर हम लोग। Internal Energy के बारे में बताया, इसे यू से रिप्रेजेंट करते हैं। It is the sum of all the forms of energy associated with a system. किसी भी सिस्टम के साथ में जितने भी फॉर्म ऑफ एनर्जी होंगे, हो सकते हैं, उन सबको हम लोग कलेक्टिवली Internal Energy कहते हैं। And it is impossible to determine the internal energy of a system, लेकिन हम लोग चेंज इन Internal Energy निकाल सकते हैं by using the relation delta U is equal to Q plus W. फिर इसके बाद इसके साइन कन्वेंशन पर आ गए हम लोग। साइन कन्वेंशन में बताया कि Q का वैल्यू पॉजिटिव भी होगा, निगेटिव भी, W का वैल्यू पॉजिटिव भी होगा, निगेटिव भी। एक सिंपल सा बात ध्यान में रखोगे, वो सारे प्रोसेस जिससे सिस्टम का एनर्जी बढ़ सकता है प्लस होगा, वो सारे प्रोसेस जिससे सिस्टम का एनर्जी कम होगा माइनस में रखा जाएगा। जैसे अगर कोई प्रोसेस Exothermic है, सिस्टम से एनर्जी बाहर निकल रहा है तो माइनस में होगा, और अगर सिस्टम को एनर्जी दे रहे हैं तो प्लस में होगा। यहाँ तक कंप्लीट हो चुका था, उससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स बनाए थे। अब आज आगे बढ़ते हैं हम लोग Thermodynamics में। आज हम लोग एक और फार्मूले का डिराइवेशन करेंगे और इससे रिलेटेड क्वेश्चन बनाएंगे। Work done in terms of pressure and volume, यानी इसके पहले वाले पार्ट में Work done W का वैल्यू दिया रहता था कि या तो सिस्टम पर Work किया जा रहा है या फिर सिस्टम सराउंडिंग पर Work कर रहा है। लेकिन अब आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि Work निकालना हो हमें प्रेशर और वॉल्यूम के टर्म्स में तो फिर किस तरीके से करेंगे, कौन सा कंसेप्ट यूज करना होगा।
दो तीन क्वेश्चन है इस पार्ट से रिलेटेड, उसे भी हम लोग सोल्व करेंगे। पहले डिराइवेशन आएगा। लिखिए topic, work done in terms of, work done in terms of pressure and volume. अब यहाँ जब डिराइव करेंगे फार्मूला हम लोग तो थोड़ा सा फिजिक्स का कंसेप्ट का जरूरत पड़ेगा। chemistry में भी फिजिक्स के कंसेप्ट का जरूरत पड़ता है, और जहाँ फिजिक्स के कंसेप्ट का जरूरत पड़ता है उसको Physical Chemistry कहते हैं। It is the branch of chemistry where the concept of physics is involve. लेकिन फिजिक्स का उतना ही जरूरत पड़ता है जितना तुम नाइन टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ चुके हो, यानी कि बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा का जरूरत नहीं पड़ता है यहाँ पर। अगर बेसिक पार्ट है आपके दिमाग में तो यहाँ पर आप उसका आंसर कर सकते हैं। थोड़ा सा देखो यहाँ, उसके बाद में फिर आगे बढ़ेंगे। अभी लिखोगे नहीं, पहले कुछ स्टेटमेंट बनाए बताएँगे, उसके बाद फिर डायग्राम आप बनाओगे। मान लीजिए कि यहाँ एक सिलेंडर है और इस सिलेंडर में एक पिस्टन लगा हुआ है। पिस्टन नाम सुने होंगे आप, जैसे इंजन में ये पिस्टन लगा होता है जो मूव कर रहा होता है अंदर के गैस की वजह से बाहर और अंदर की तरफ में, जिसकी वजह से आपका गाड़ी चल रहा होता है। जैसे आप बाइक लेते हैं तो वहाँ देखते हैं कि वो हंड्रेड सीसी का है, वन फिफ्टी सीसी का है, तो सीसी यानी सेंटीमीटर क्यूब वॉल्यूम रिप्रेजेंट करता है कि उस सिलेंडर के अंदर में कितना वॉल्यूम प्रोड्यूस हो रहा है, कितना गैस प्रोड्यूस हो रहा है। जितना ज़्यादा प्रोड्यूस होगा उतना ही ज़्यादा वो प्रेशर एग्जर्ट करेगा पिस्टन पर, और ये पिस्टन मूवेबल होता है, ठीक है, और इसी के अंदर बाहर मूव करने की वजह से इससे कनेक्टेड होता है तो आपका व्हील जो है वो घूमता है, ठीक है। यहाँ पर कई बार में आप देखते होंगे कि आपके बाइक वगैरह में धुआँ देने लग रहा है, पावर कम जनरेट कर रहा है। आप जाते हैं मिस्त्री के पास में तो बोलता है कि इसका रिंग पिस्टन चेंज करना पड़ेगा, पिस्टन पे काम करना पड़ेगा। तो रिंग पिस्टन यानी कि पिस्टन है, इसको फिर एयर टाइट बनाने के लिए इसके अंदर में एक रिंग लगा हुआ रहता है ताकि यहाँ से इसका गैस जो है वो नहीं निकल जाए, तो वो मूव कर रहा होता है, ठीक है। तो इसी के ऊपर में प्रेशर एग्जर्ट करते हैं तो यहाँ बाहर आया। बाकी इंजन वगैरह अगर पढ़े होंगे फिजिक्स वगैरह में, पहले फिजिक्स में अंडर टेंथ क्लास में ही था पेट्रोल इंजन और डीजल इंजन, ये स्टार्टिंग में, अभी पता नहीं अभी का सिलेबस तो हमको नहीं पता है, ठीक है। जब स्टार्टिंग में साइंस हम पढ़ाते थे तो टेंथ वाले को तो फिजिक्स chemistry बायोलॉजी तीनों पढ़ाना होता था, तो वहाँ पर याद है हमें, टेंथ की बात कर रहे हैं हम, नाइन टेंथ में, तो वहाँ पर हुआ करता था इंजन के बारे में, तो पेट्रोल इंजन भी पढ़ना था, डीजल इंजन भी पढ़ना था। खैर छोड़ दो उसको। यहाँ पर ये एक पिस्टन है जिसपे मूवेबल पिस्टन लगा हुआ है एक सिलेंडर के अंदर में, और इनका वॉल्यूम है वी आई। अब इस पिस्टन पर जब प्रेशर अप्लाई करते हैं, आप बाहर से जब एक्सटर्नल प्रेशर अप्लाई करोगे, आप बताओ जब इस पे प्रेशर डालेंगे तो ये पिस्टन बाहर की तरफ जाएगा या अंदर की तरफ जाएगा? अंदर की तरफ जाएगा। तो मान ली कि अब ये पिस्टन मूव करके यहाँ पहुँच गया इस जगह पर, यहाँ, और इस कंडीशन में अब इनका वॉल्यूम कितना हो गया, वी एफ। और ये कब हुआ, जब इसके ऊपर में प्रेशर पड़ा है। पहले ये इस जगह पर था, पहले ये इस पोजीशन पर था यहाँ पर, और जब इसके ऊपर में प्रेशर अप्लाई किया गया पी प्रेशर, तब ये पिस्टन अंदर की तरफ मूव किया और यहाँ पहुँचा। इस मूवमेंट में सपोज इनके द्वारा जो डिस्टेंस ट्रेवल किया गया है वो एल है, एल डिस्टेंस ये ट्रेवल कर रहा है। इस पिस्टन का अपना एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन होगा, मान लीजिए कि इसका एरिया कितना है, ए है। इसके ऊपर प्रेशर डाले तो ये एल डिस्टेंस ट्रेवल किया है। हमें निकालना है कि ये कितना वॉल्यूम हुआ। जरा सा आप देख करके बताओ तो डायग्राम, यहाँ ये वैल्यू है वी आई, ये वैल्यू है वी एफ, तो बताओ तो ये वॉल्यूम कितना होगा, V I minus V would be equal to हो जाएगा यहाँ पर V I minus V F. ठीक है, इसमें से इसको माइनस कर दिए तो इनका वैल्यू ये निकल गया ये। अब इसके बाद में आ जाते हैं हम लोग Work डन, प्रेशर, फोर्स के ऊपर में। बता सकते हो Work डन किसे कहते हैं? Work डन के लिए फॉर्मूला क्या होगा? Force into displacement. प्रेशर के और फोर्स के बीच में क्या relation है? प्रेशर कहते किसे हैं? Force by area. The force acted on per unit area is called pressure. उसी के टर्म्स में हमें relation एस्टैब्लिश करना है, तो वहाँ बढ़ते हैं हम लोग अब आगे उसकी तरफ में। बोर्ड पर देखना, Work डन इसके लिए फॉर्मूला क्या है? Force into displacement. Displacement. Work done को डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, फोर्स को किससे? एफ से। और डिस्प्लेसमेंट बताओ यहाँ कितना है? एल। इसे इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं। फिर प्रेशर और फोर्स के बीच में relation अप्लाई करते हैं। Pressure is equal to force by area. बताओ प्रेशर को किससे रिप्रेजेंट करते हैं? पी से। फोर्स को एफ से, और इसका एरिया कितना है? ए। तो ये A, therefore F would be equal to और क्या लिख सकते हैं? प्रेशर इनटू एरिया। ये इक्वेशन सेकंड हो गया। अब देखो इस एफ के वैल्यू को इक्वेशन सेकंड से पुट कर देते हैं कहां पर? फर्स्ट में। तो यहां लिखा जाएगा from first and second W would be equal to W is equal to F into L था, और एफ की जगह पर क्या है? P into A। तो बताओ क्या लिखेंगे?
ए इंटू, और फिर इस डायग्राम को देखो, ये एल है और इसका एरिया ए है, तो ए इंटू एल किसके बराबर होगा? V के बराबर, एरिया इंटू लेंथ वॉल्यूम के बराबर होगा। यानी कि अगले स्टेप में हम लोग लिख सकते हैं P इंटू V। आइए आप देखो तो ये V किसके बराबर है? V I minus V F के। तो इसे और हम लोग लिख सकते हैं P into V I minus V F। बोले यहाँ तक कोई दिक्कत? और देखना तो P into minus V F minus V I, बताओ ये लिख सकते हैं? यहाँ माइनस कर दिए तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये क्या हो गया? माइनस। हम इसमें क्यों कन्वर्ट किए? एक्चुअली हम ये निकालना चाह रहे थे P into minus delta V, यानी इसे वॉल्यूम को हम लोग डेल्टा V में रखना चाह रहे थे। और किसी का भी अगर आप चेंज कैलकुलेट करते हो तो चेंज किसके बराबर होता है? फाइनल माइनस इनिशियल। तो यहाँ ये आ रहा था इनिशियल माइनस फाइनल और हमें निकालना था फाइनल माइनस इनिशियल, तब इसको करेंगे तो वैल्यू किसमें चला आएगा? माइनस में। दैट इज फार्मूला क्या आ गया? W is equal to minus P into delta V। ये सिंपल तरीके से हम डिराइव करने की कोशिश की, आप बुक में भी देखोगे वहाँ पर भी दिया हुआ है, लेकिन कई ऐसा टर्म यूज कर दिया वहाँ पर जिससे स्टूडेंट को कंफ्यूजन हो सकता है। ठीक है, एक्सटर्नल प्रेशर हो गया, इंटरनल प्रेशर हो गया, वो सब कुछ अप्लाई करने का जरूरत ही नहीं है। सिंपल सा ये जो तरीका बताया उसके अनुसार से आप कर सकते हो। Area of cross section piston का ए है, इसका इनिशियल वॉल्यूम वी आई था, जब इसके ऊपर में एक्सटर्नल प्रेशर पी अप्लाइड होता है तो ये इनवर्ड मूव करता है, एल डिस्टेंस कवर करता है। इस एल डिस्टेंस कवर करने पर इनका जो वॉल्यूम होगा वो वी आई माइनस कितना हो गया? वी एफ। अगर इसको एक्स करते इसको वाई करते तो V x minus V Y हो जाता। और इन फॉर्मूले का यूज करके हम लोग फाइनल निकाले तो W is equal to minus P into delta V हुआ। अब यहाँ पर कौन किसको रिप्रेजेंट करता है उसके बारे में थोड़ा सा, वेयर P रिप्रेजेंट कर रहा है किसको? प्रेशर। प्रेशर का कई यूनिट होता है, एटमॉस्फेयर होता है, बार होता है, एम एम एच जी होता है। यहाँ जनरली हम लोग इसको एटमॉस्फेयर में रखते हैं। डेल्टा भी बताओ क्या है? Change in volume, change in volume, इनका यूनिट बता सकते हो क्या होगा? लीटर। वॉल्यूम को हम लोग लीटर में रखेंगे, चेंज इन वॉल्यूम लीटर, और ये किसके बराबर होता है? V F minus V I. W बताओ क्या है? Work done.
Work done का यूनिट क्या होगा? जूल। लेकिन आप यूनिट एंड डायमेंशन पढ़े होंगे कि इस डब्ल्यू का अगर यूनिट निकालेंगे तो ये प्रेशर और वॉल्यूम के यूनिट के बराबर होगा। आप बताओ प्रेशर किस चीज में? एटमॉस्फेयर। और वॉल्यूम किस चीज में? लीटर में। तो यहाँ से इसका यूनिट क्या हो गया? लीटर एटमॉस्फेयर। पढ़े ना यूनिट एंड डायमेंशन? तो एल एच एस का वही यूनिट होगा जो आर एच एस का होगा। तो आर एच एस का यहाँ एटमॉस्फेयर और ये लीटर है, तो इनका भी यूनिट क्या हो जाएगा? लीटर एटमॉस्फेयर। यानी कि इस फॉर्मूले से अगर आप निकाल रहे हो तो यहाँ Work डन का यूनिट क्या हो गया? लीटर एटमॉस्फेयर। लेकिन हम लोग Work डन जो यूज करते हैं, निकालते हैं, वो किस चीज में होता है? जूल में। तो अब relation ध्यान में रखना होगा कि लीटर एटमॉस्फेयर का जूल में क्या relation है। तो यहाँ एक relation है, 1 litre atmosphere is equal to 101.3 joule. यानी कि जो भी वैल्यू लीटर एटमॉस्फेयर में आएगा इसे आप 101.3 से मल्टीप्लाई कर दोगे, वो किसमें कन्वर्ट कर जाएगा? जूल में। तो न्यूमेरिकल बनाते वक्त में यही ध्यान देना होगा, पहले जो प्रेशर निकाले, पहले जो वॉल्यूम निकाले, इनसे हम लोग का जो Work डन आएगा वो लीटर एटमॉस्फेयर में होगा, और इस लीटर एटमॉस्फेयर को 101.3 से मल्टीप्लाई कर देंगे तब वो कन्वर्ट करेगा जूल में। अब आप ये डायग्राम बना लीजिए, इसको नोट कर लीजिए। यहां से स्टेटमेंट लिखवाना था, लिखिए, let us consider, let us consider a cylinder, let us consider a cylinder has a movable piston, a cylinder has a movable piston, movable piston which area of cross section, which area of cross section is A, has movable piston which area of cross section is A. यहाँ स्मॉल ए लिखें आप, कैपिटल ए यहाँ लिखोगे तो वहां पर भी फार्मूला में कैपिटल ए लिखेंगे, A full stop. On applying, on applying external pressure, on applying external pressure P, on applying external pressure P, the volume of the cylinder, the volume of the cylinder become VF, the volume of the cylinder become VF, become VF from VI, become VF from VI.
from V I, यानी पहले वी आई था और अब कितना हो गया, वी एफ हो गया, full stop. During this process, during this process the piston, during this process the piston cover a distance, cover a distance of L, cover a distance of L, cover a distance of L, L distance ये ट्रेवल करता है। ठीक है, आप लिख सकते हैं, आप नोट कर लीजिए। हटाते हैं इसे। अब कितना पार्ट समझ में आया, कितना पार्ट समझ में नहीं आया है, ये पता चलेगा जब इससे रिलेटेड हम लोग क्वेश्चन बनाएँगे तब, कि बन रहा है या नहीं बन रहा है। तीन क्वेश्चन है। ये फर्स्ट वाला क्वेश्चन देखो हम बना रहे हैं, बिल्कुल इसी तरीके का बाकी का दो क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज करके है आपके लिए, बिल्कुल एकदम इत्मीनान से समझोगे, लिखने के पीछे में नहीं भागना है, ठीक है, समझना ज़्यादा जरूरी है। क्वेश्चन करा है on supplying 10 kilo joule of heat energy, on supplying 10 kilo joule of heat energy, बता सकते हो किसका वैल्यू दिया हुआ है? क्यू का, और ये प्लस होगा या माइनस होगा, क्योंकि सप्लाई किया जा रहा है। On supplying 10 kilo joule of heat energy the volume of a system becomes 30 litre from 20 litre, becomes 30 litre from 20 litre, यानी कि इनिशियल वॉल्यूम कितना था और फाइनल कितना हो गया, तो डेल्टा we का वैल्यू निकल गया। ठीक है, यहाँ आगे कर रहा है if the expansion take place against 2 atmospheric pressure then determine the value of internal energy change. तो आपको Internal Energy Change निकालना है। बोर्ड पर देखना, एक पिछले क्लास में हम लोग फार्मूला पढ़े थे delta U is equal to Q plus W, और एक अभी फार्मूला पढ़े हैं W is equal to minus P into delta V. इसका मतलब ये कि अगर Q और W दिया हुआ है तो डायरेक्ट निकल जाएगा, अगर W नहीं दिया हुआ है तो W इस फार्मूले से निकाल करके आप यहाँ पुट करोगे। इस क्वेश्चन में Q का वैल्यू तो दिया हुआ है, लेकिन W ना दे करके प्रेशर और क्या दिया हुआ है, वॉल्यूम, तो इसका यूज करके बाकी W निकालेंगे। W के साइन कन्वेंशन का टेंशन आपको नहीं है, ऑटोमेटिकली वो वैल्यू पॉजिटिव और निगेटिव आएगा। जब आप प्रेशर अप्लाई करेंगे तो प्रेशर अप्लाई करेंगे तो उनका वॉल्यूम डिक्रीज कर जाएगा, डेल्टा we का वैल्यू, तो वहाँ पर वो खुद ब खुद प्लस में आ जाएगा। और अगर वो एक्सपेंड कर रहा है, एक्सपेंड कर रहा है इसका मतलब सिस्टम वर्क कर रहा है, और जब सिस्टम वर्क करेगा तो खुद ब खुद वो माइनस में आ जाएगा। जैसे इस वाले क्वेश्चन में देखते हैं क्या इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, सबसे पहले उसको अलग करते हैं। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आप बताओ Q का वैल्यू कितना दिया हुआ है, plus ten kilo joule. इसको जूल में कन्वर्ट कर लेते हैं, टेन थाउजेंड जूल। बताओ इनिशियल वॉल्यूम कितना है? ट्वेंटी लीटर। फाइनल वॉल्यूम कितना है? थर्टी लीटर। तो बताओ डेल्टा भी का वैल्यू निकल जाएगा। Formula V F minus V I, thirty minus twenty कितना आ गया? टेन लीटर। अब बताओ तो इस क्वेश्चन में प्रेशर का वैल्यू दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है? टू ए टी एम दिया हुआ है। पहले हम लोग डब्ल्यू निकालेंगे और जब डब्ल्यू निकल जाएगा तो फिर किसका वैल्यू निकाल लेंगे? डेल्टा यू का। बताओ डब्ल्यू का formula minus P into delta V minus two into क्या हो गया? टेन लीटर एटमोस्फेयर। आपसे जल्दीबाजी में यही गड़बड़ होगा, वर्क डन लिखोगे और माइनस ट्वेंटी जूल कर दोगे, गड़बड़ हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे प्रेशर को आपने एटमोस्फेयर रखा है, डेल्टा we को लीटर में रखा है, तो इनका यूनिट किसमें आना चाहिए? लीटर एटमोस्फेयर। अब इसके बाद वाले स्टेप में जूल में कन्वर्ट करने के लिए इसे 101.3 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो minus two zero two six joule. ये निकल गया, ये निकल गया डब्ल्यू का वैल्यू। अब इसके बाद में किसका वैल्यू निकाल लेते हैं? डेल्टा यू का। Delta U is equal to formula Q plus W. Q का वैल्यू टेन थाउजेंड और डब्ल्यू का value minus two zero two six. बता सकते हैं कितना हो जाएगा? Seven seven zero seven four, इतना ही आएगा। ये क्या हो गया? जूल। और अगर इसे किलो जूल में कन्वर्ट करें तो seven point zero seven four. Check कर लेना एक बार, तुम जो बोल रहे हो उसी में हम लिखें। ये सब्ट्रैक्ट करने पर यही वैल्यू आएगा कि नाइन आएगा? ठीक है ना सब्ट्रैक्शन? <laughs> क्या सेवन नाइन सेवन फोर, तो seven point nine seven four kilo joule. ये तो हम नहीं बता सकते, हम सिर्फ ये बता सकते हैं कि Q कब यूज होगा, W कब यूज होगा। अब फाइव माइनस ट्वेल्व होता है तो हम फाइव माइनस ट्वेल्व क्लिक करके टेन लिख सकते हैं, अगर आप बोलोगे तो वैसा। ठीक है, नोट कर लीजिए इसको। अब इसके बाद वाला क्वेश्चन आपको बनाना है।
बिल्कुल एकदम ध्यान से पहले क्वेश्चन पढ़ोगे, क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, क्या वैल्यू दिया हुआ है, और उसके बाद फिर बनाने की कोशिश करना। चलिए देखिए आप लोग कहाँ तक बना है, नहीं बना है, छोड़ दो, सब लोग छोड़ दिए, जहाँ तक बना है वहीं तक, नहीं तो इसके बाद वाला क्वेश्चन भी सिर्फ छापना ही बाकी रह जाएगा, तब फिर नहीं हो पाएगा। यहाँ बोर्ड पे देखिए, यहाँ करा है ऑन अप्लाइंग फोर एटमॉस्फेरिक प्रेशर, तो जो इंफॉर्मेशन मिल रहा है उसको सेपरेट करते जा रहे हैं according to question. P is equal to four atmospheric pressure, the volume of a system become ten litre from fifty litre. बताओ यहाँ इनिशियल कितना है, फिफ्टी लीटर, फाइनल कितना है, ten litre. Delta V is equal to final minus initial, यानी टेन माइनस फिफ्टी, वैल्यू कितना हो गया, माइनस फोर्टी लीटर, डेल्टा वी का वैल्यू। आगे का रहा है if two kilo joule of heat energy is released, Q का value two kilo joule minus two thousand joule. आपसे कह रहा है determine the change in internal energy, delta U का वैल्यू निकालना है। देखो क्यू दिया हुआ है तो सिर्फ क्या निकालना है पहले, W. W is equal to formula minus P into delta V minus four into minus forty, minus forty plus one sixty litre atmosphere, यही आया ना। अब इसको मल्टीप्लाई कर देंगे वन सिक्सटी इंटू one hundred one point three, कितना आ गया,
One six two zero eight.
टू जीरो एट जूल। ये डब्ल्यू का वैल्यू आया। Now delta U is equal to Q plus W, Q का value minus two thousand plus one six two zero eight, बताओ कितना आ गया, one four two zero eight joule और fourteen point two zero eight joule, kilo joule.
Two zero eight.
Joule को थाउजेंड से डिवाइड कर दिए, ये किलो जूल में कन्वर्ट कर जाएगा, किलो जूल। आप में से कितने लोगों से बना था ये? ठीक ठीक, दो मिनट दे रहे हैं जल्दी से, जिनका नहीं बना या कहीं मिस्टेक हो गया है तो आप कॉपी कर लीजिए इसको।
चलिए सुनिए इधर एक मिनट, यहां देखो, इसमें अलग है, Internal Energy का वैल्यू दिया हुआ है, आपसे यहां पर कुछ अलग पूछ रहा है, ध्यान से सुनोगे, इसी का यूज करना पड़ेगा। अभी जो हम लोग Work डन निकाले थे प्रेशर और वॉल्यूम का यूज करके, तो वो आया था लीटर एटमॉस्फेयर में, तो उसे जूल में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग 101.3 से मल्टीप्लाई कर दिए। इसी का ठीक उल्टा, अगर Work डन आप निकाल लिए हैं जूल में और आपको प्रेशर या वॉल्यूम निकालना है, तो जूल में यूज नहीं करेंगे वैल्यू, उसको पहले किस में कन्वर्ट कर देंगे, लीटर एटमॉस्फेयर में। क्या करोगे इसके लिए, 101.3 से डिवाइड करेंगे। फिर से Work डन पहले निकालोगे, यहाँ डेल्टा यू दिया हुआ है, क्यू दिया हुआ है, तो डेल्टा यू और क्यू के वैल्यू से डब्ल्यू निकल जाएगा। ये जो डब्ल्यू निकलेगा वो जूल में होगा, इस जूल को आप लीटर एटमॉस्फेयर में कन्वर्ट करोगे, उसके लिए 101.3 से डिवाइड कर देंगे, तब ये लीटर एटमॉस्फेयर में कन्वर्ट किया। उस डब्ल्यू से आप डेल्टा we का वैल्यू निकालोगे, और जब डेल्टा वी निकल जाएगा तब फिर वी एफ निकालना है, यानी कि फाइनल वॉल्यूम निकालना है। यानी तीन स्टेज में जाकर के ये क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट होगा। ठीक है, बनाइए अब आप। चलिए देखिए यहाँ बोर्ड पर देखिए सब लोग, कुछ लोग बना रहे थे, गलत हुआ कोई बात नहीं है, लेकिन सबसे बुरी बात यह है कि आप में से कई लोग जो कुछ नहीं लिख रहे थे, जब कुछ लिख ही नहीं रहे हो तो आपसे बनेगा भी नहीं कभी। गलत बना है तो यकीन मानिए किसी न किसी दिन सही बनेगा, क्योंकि जब अगर आप गलत बनाते हैं तो आपका कंसंट्रेशन बढ़ जाता है, जो फर्स्ट डे भी बताया था। और अगर आप स्टार्ट ही नहीं करेंगे कि क्या दिया हुआ है, अब जैसे देखो ना, कोई आज ही क्लास किया है, पिछले क्लास में एब्सेंट भी रहेगा, तो Internal Energy को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, डेल्टा यू से। तो डेल्टा यू दिया हुआ है, क्यू दिया हुआ है, डब्ल्यू दिया हुआ है, वी दिया हुआ है, क्या ये सब तो कुछ लिख ही सकते हैं। और हम देखिए क्या पाँच मिनट के बाद में पीछे की तरफ में जा रहे हैं, तो सात आठ लोग हमें दिखाई दिए कि बस अभी लिखना शुरू किए कि उठ करके चले, तो गड़बड़। देखिए यहाँ पे अब लिखोगे नहीं मेरे साथ, हम टाइम देंगे कॉपी करने का। यहाँ कह रहा है the change in Internal Energy of a system is 2.974 kilo joule. गप नहीं करोगे, गप नहीं करोगे। अब यहां देखो, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, यहां देखो, जब हम समझा रहे हैं तो प्लीज आप गप मत कीजिए, क्योंकि आपकी वजह से दूसरे लोगों को समझ में नहीं आता है। आप डिस्कस कर रहे थे बनाते वक्त में, कहां हम कुछ मना किए। जब यहां हम बोल रहे हैं तो सिर्फ आप वेट कीजिए, उसके बाद फिर आपस में डिस्कस कीजिएगा क्या सही है क्या गलत है। According to question delta U का वैल्यू बताओ कितना है, 2.974 किलो जूल, इसे जूल में कन्वर्ट कर देंगे 2974 जूल। करा the change in internal energy of a system is 2.974 kilo joule. If 5 kilo joule of heat energy supplied, यानी Q का वैल्यू सप्लाई किया जा रहा है, यानी प्लस है कितना, 5 kilo joule plus 5000 joule is supplied during the process against 2 atmospheric pressure. P का वैल्यू भी दिया हुआ है कितना, 2 ATM, 2 atmospheric pressure. Then determine the final volume of the system. आपसे VF का वैल्यू पूछा जा रहा है। The initial volume of the system is 30 litre, यानी VI का वैल्यू कितना दिया हुआ है, 30 लीटर दिया हुआ है। अब यहाँ देखो डेल्टा U पता है, Q पता है, तो W निकल जाएगा। फॉर्मूला हम लोग यूज करते हैं, delta U is equal to Q plus W, therefore W would be equal to क्या हो जाएगा, delta U minus Q। Delta U का वैल्यू 2974 और Q का वैल्यू 5000। बताओ कितना आएगा वैल्यू, माइनस 2026 जूल। अब बताए थे कि जब आपको वॉल्यूम निकालना है लीटर में तो इस जूल को किसमें कन्वर्ट करोगे, लीटर एटमॉस्फेयर में। तो अब ये वैल्यू देखिए कितना हो जाएगा, minus two zero two six divided by one hundred one point three. बताओ कितना आया है,
Minus twenty.
माइनस ट्वेंटी लीटर एटमॉस्फेयर। ठीक है, अब W is equal to minus P into delta V का फार्मूला यूज करते हैं। W is equal to minus P into delta V, इसका वैल्यू है minus twenty is equal to P का कितना है minus two into delta V। देखो माइनस माइनस कैंसिल हो गया, delta V would be equal to 20 divided by 2, it means 10 litre. Delta V निकल गया, तब यहां से now delta V is equal to V F minus V I. बताओ डेल्टा V का वैल्यू कितना आया था अभी, 10। वी एफ का वैल्यू निकालना है ना, और इनिशियल कितना है 30। Therefore VF would be equal to 10 plus 30, it means 40 liter. कई लोग बनाए हैं, कई लोग का कॉपी देखे हम कि बना हुआ है। आप में से कितने लोग का आंसर आया ये?
ठीक है, बाकी लोग देखिए कहाँ अटक गए। आप में से कई लोग जो है वो डाटा सिस्टमेटिक तरीके से नहीं करोगे तो लगेगा कि इसमें कैलकुलेशन ज़्यादा है। हम ये वैल्यू ही दिए थे कि आपको कैलकुलेशन कम करना पड़े, कटने वाला वैल्यू दिए थे। एनसीईआरटी में बस यही फर्क पड़ेगा कि वो वैसा वैल्यू देगा जहां पे जोड़ घटाव गुना भाग ज़्यादा करना पड़ेगा। नोट कर लीजिए अब आप, हो गया। चलो देखो अब यहाँ ये हम लोग Work done in terms of pressure and volume बताए, उससे रिलेटेड क्वेश्चन था। अब इसके बाद देखिए कई नए टॉपिक्स हैं, जैसे यहाँ हम लोग अब डिस्कस करेंगे इंथैल्पी के बारे में। Internal Energy डिस्कस कर लिए, उसी तरह से इंथैल्पी भी एनर्जी का ही एक फॉर्म है। जब इसका डेफिनेशन लिखेंगे तब पता चलेगा कि Internal Energy और इनके बीच में क्या डिफरेंस है। इसके बाद में एक relation आएगा heat energy in terms of internal energy change and enthalpy change, यानी कि दोनों में क्या relation है, चेंज इन Internal Energy और चेंज इन इंथैल्पी, इन दोनों में। फिर आएगा ये टर्म आपका थोड़ा सा जाना हुआ होगा, Exothermic एंड endothermic, लेकिन रिप्रेजेंट करने का तरीका यहाँ बदल जाएगा। ठीक है, यहाँ डेल्टा एच के तरीके से लिखा जाएगा, माइनस प्लस जो आपके दिमाग में है वो लगेगा कि यहाँ कुछ उल्टा हो गया है। फिर आएगा हीट कैपेसिटी, अब ये लगेगा आपको फिजिक्स के जैसा, heat capacity, specific heat capacity, physics में अगर पढ़े होंगे हीट तो वहां पर आया होगा मोलर हीट कैपेसिटी। कुछ लोग बोल रहा है कि नहीं पढ़े होंगे, फिजिक्स एक ब्रांच है साइंस का, जैसे आप chemistry पढ़ रहे हैं उसी तरह से फिजिक्स भी एक सब्जेक्ट है। पढ़ते हैं क्या? ठीक है, तो वो भी पढ़ना चाहिए। ठीक है, फिर relation बिटवीन इनके बीच में। तो आज आगे नहीं बढ़ रहे हैं हम लोग, आज यहीं तक, अगले क्लास में फिर इंथैल्पी और इससे रिलेटेड बताएंगे।
Thanks for watching this video. अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, अगर किस तरह का समझने में कोई दिक्कत है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे उसे रिप्लाई करने के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। Thank you very much.